हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड आज जो है कि बिहार D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए इकोनॉमी यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था का कुछ Important Question लेके आए हुए हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन लिया गया आज के इस लेक्चर में, तो कंप्लीट जरूर कवर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को हम सभी। फिर वीडियो को लाइक करके आपसे शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों में, आपका एक लाइक मोटिवेट कराता है। और जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करो तो घंटे को प्रेस कर लीजिएगा आप सभी। और आप सभी के लिए एप्लीकेशन पे भी क्लासेस चल रहे हैं, जो ज्वाइन नहीं कर पाए जाइए ज्वाइन कीजिए, कंप्लीट तैयारी कीजिए आप सभी। ज्वाइन कैसे करना है वीडियो बनावे, वीडियो को देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, प्लस में कमेंट बॉक्स में पिन कर दिए हैं। अन्यथा डायरेक्ट आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से Yuvashakti GK Quiz सर्च करके। चलिए शुरू करते हैं।
आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन ये बन रहा है कि बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है। यहां सबसे पहले आप याद रखिएगा बोकारो जो है ये किस राज्य में है, तो ये झारखंड राज्य में पड़ता है। झारखंड राज्य का एक जिला है बोकारो, ध्यान रखिएगा आप सभी। और ये जो स्थापित किया गया था रूस देश के सहयोग से किया गया था, ध्यान रखिएगा। ए राइट आंसर है, किस देश के सहयोग से, रूस देश के सहयोग से किया गया है। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय कृषि में जुलाई से अक्टूबर से नवंबर तक की अवधि को क्या कहते हैं। तो फिर आपको पता होना चाहिए कि जुलाई से अक्टूबर नवंबर की अवधि को जो हम कहते हैं उसे हम सभी खरीफ मौसम कहते हैं, क्योंकि देखिएगा जुलाई के समय में क्या धान बोया जाता है और अक्टूबर से नवंबर के समय में काटा जाता है, और धान जो आता है वो किसके अंतर्गत आता है, तो खरीफ फसल के अंतर्गत आता है, ध्यान रखिएगा। यानी हम सभी इसे क्या कहते हैं, खरीफ मौसम कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड डबल पेमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है। फ्रेंड वर्ल्ड डबल पेमेंट जो है ये किसका वार्षिक प्रकाशन है। राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे आईबीआरडी का वार्षिक प्रकाशन है, ध्यान रखिएगा। आईबीआरडी का पूर्ण रूप क्या है, तो अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक भी इसे कहते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी, 1944 में हुई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। कब, 1944 में आईबीआरडी की स्थापना हुई थी, जिसे हम सभी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मुद्रा स्फीति से लाभान्वित होता है। सी राइट आंसर है ऋण, ऋण लाभान्वित होता है मुद्रा स्फीति से। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बनने की नाबार्ड एक है। सबसे पहले तो अब यहाँ याद रखिएगा कि नाबार्ड की स्थापना जो हुई थी वो कब हुई थी, उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में। उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में नाबार्ड की स्थापना की गई थी और ये एक क्या है, अंतर्राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास बैंक है। तो ए राइट आंसर है, क्वेश्चन क्लियर है, क्या है, अंतर्राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास बैंक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है। इनमें से कौन सा बैंक जो है फ्रेंड वो भारत का क्या है, केंद्रीय बैंक है।
Right answer option number D हो जाएंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसे हम सभी आरबीआई भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। Reserve bank of India Bharat का क्या है? केंद्रीय बैंक है, जिसे हम सभी बैंकों का बैंक भी कहते हैं। यहाँ पे किसी का खाता नहीं खुलता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, सकल घरेलू उत्पाद इसका मुद्रा मूल्य है। Right answer option number B हो जाएंगे, एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का क्या है? मूल्य, ध्यान रखिएगा आप सभी। एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है, जिसे हम सभी सकल घरेलू उत्पाद का मुद्रा मूल्य भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कौन सी पद्धति राष्ट्रीय आय आकलन की पद्धति नहीं है? चलिए क्वेश्चन नंबर एट के लिए राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो मैट्रिक्स पद्धति, जिसे हम सभी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। कौन सी पद्धति राष्ट्रीय आय आकलन की पद्धति नहीं है? तो मैट्रिक्स पद्धति नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। सी राइट आंसर रहेंगे, जबकि व्यय पद्धति, उत्पादन पद्धति और आय पद्धति है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास बराबर क्या होता है? सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास बराबर क्या होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी हो जाएंगे निवल राष्ट्रीय उत्पाद होता है, ध्यान रखिएगा। तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास बराबर क्या होता है? निवल राष्ट्रीय उत्पाद होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मानव विकास सूचकांक जिसे हम सभी एच डी आई भी कहते हैं, किस अर्थशास्त्री की देन है? तो ये देन जो है फ्रेंड महबूब उल हक का देन है, ध्यान रखिएगा आप सभी, डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड कि किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का क्या कहा जाता है? इथोपिया कहा जाता है फ्रेंड। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे मध्य प्रदेश को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश को कुपोषण के कारण क्या कहा जाता है? इसे भारत का इथोपिया भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे कपड़ा उद्योग। फ्रेंड कपड़ा उद्योग जो है ये क्या है? भारत का सबसे बड़ा उद्योग है। अगला क्वेश्चन है, शून्य आधारित तकनीकी किस देश की देन मानी जाती है फ्रेंड? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे संयुक्त राज्य अमेरिका की देन मानी जाती है शून्य आधारित तकनीकी। अगला क्वेश्चन है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो यह की गई थी उन्नीस सौ अंठानवे में, सी राइट आंसर रहेंगे। तो किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश विशालतम उत्पादक है। तो ये किसका उत्पादक है? दलहन का उत्पादक है। सबसे अधिक दलहन का उत्पादन मध्य प्रदेश करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का वह राज्य जो अनाज उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है।
तो ये राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, यूपी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का संबंध मुख्यतः किस फसल से है? तो फ्रेंड यहाँ सबसे पहले आप सभी याद रखिएगा, हरित क्रांति का जो जनक कहा जाता है भारत में एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। किसे? एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है भारत में। और सबसे अधिक जो प्रभाव पड़ा था हरित क्रांति का वो किस फसल पे पड़ा था? गेहूं पर पड़ा था, ध्यान रखिएगा। तो याद रखिएगा बी राइट आंसर है गेहूं पर पड़ा था। या तो कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हरित क्रांति का प्रभाव किस पे अधिक पड़ा था, तो याद रखिएगा खाद्यान्न पर, यानी कि जैसे हो गया चावल हो गया, गेहूं हो गया, दाल हो गया, गन्ना हो गया, ये सभी पे सबसे अधिक प्रभाव पड़ा था, ध्यान रखिएगा आप सभी। यानी कि इसके उपज में वृद्धि हुआ था हरित क्रांति से, और सबसे ये सभी में सबसे अधिक गेहूं पर पड़ा था। ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। और सबसे ज्यादा किस राज्य में पड़ा था, तो ये भी क्वेश्चन पूछे जाते तो याद रखिएगा पंजाब में। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे पंतनगर में इसकी स्थापना की गई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बने कि कृषि में मूलतः किस प्रकार की बेरोजगारी की प्रधानता देखी जाती है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे अदृश्य बेरोजगारी की प्रधानता देखी जाती है कृषि में, ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक साधन केंद्र सरकार के राजस्व का स्रोत नहीं है? इनमें से कौन सा साधन जो है फ्रेंड वो केंद्र सरकार के राजस्व का स्रोत नहीं है? केंद्र सरकार मतलब भारत सरकार, और एक होता है राज्य सरकार, तो यहाँ केंद्र सरकार की बात किया जा रहा है। तो इसका सी राइट आंसर है कृषि आयकर। ये केंद्र सरकार के राजस्व का स्रोत नहीं है, बल्कि ये राज्य सरकार का होता है, ध्यान रखिएगा। जबकि आयकर, कॉर्पोरेटर कर, उसके बाद उत्पाद कर, ये सभी क्या है, केंद्र सरकार के राजस्व का स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, देश में चीनी मिल की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है फ्रेंड? चलिए आपसे बताएंगे, देश में चीनी मिल की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो याद रखिएगा आप सभी, अभी जो है वो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक है, सबसे अधिक चीनी मिल की संख्या उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये बने कि भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था? चलिए आपसे बताएंगे, भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन जो है कब प्रारंभ हुआ था? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे 1806 में हुआ था फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। कब हुआ था? 1806 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे, डी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि भारतीय स्टेट बैंक द्वारा देश में पहला तैरता हुआ एटीएम कहां स्थापित किया गया? तो यह स्थापित किया गया कोची में, ध्यान रखिएगा आप सभी। भारत का पहला स्टेट बैंक द्वारा तैरता हुआ एटीएम जो स्थापित किया गया था कोची में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि ग्रामीण विकास बैंक के लिए ऋण प्रदान करने वाला नाबार्ड एक है। तो नाबार्ड एक क्या है?
तो ये एक बैंक है, ध्यान रखिएगा आप सभी। नाबार्ड एक क्या है? ये एक बैंक है। Option number A right answer है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा स्फीति को इनमें से किसके द्वारा रोका जा सकता है? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे इनमें से सभी के द्वारा, यानी कि बचत बजट के द्वारा, प्रत्यक्ष कराधान में वृद्धि, सरकारी व्यय में कटौती के द्वारा रो, रोका जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? राइट आंसर ऑप्शन नंबर B हो जाएंगे, समाविष्ट आर्थिक वृद्धि थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? समाविष्ट आर्थिक वृद्धि। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बने कि भारत सरकार के बजट के कुल घाटों में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, राजकोषीय घाटे का सबसे अधिक योगदान है फ्रेंड। ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो ए राइट आंसर रहेंगे, उत्तर प्रदेश राज्य को कहा जाता है। भारत में उत्तर प्रदेश राज्य को क्या कहा जाता है? चीनी का कटोरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, दूसरी योजना ने किसको प्राथमिकता दी थी? या तो सबसे पहले आप याद रखिएगा, दूसरी पंचवर्षीय योजना का समय अवधि जो था वो 1956 से क्या था, 1961 तक था। 1956 से 1961 तक दूसरी पंचवर्षीय योजना का समय अवधि था। पहला 1951 से 1956 तक पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी 1956 से 61 तक। तो याद रखिएगा आप सभी, सबसे अधिक प्राथमिकता जो दी गई थी वो दी गई थी भारी उद्योग पे। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, तृतीय पंचवर्षीय योजना की कार्यनीति में सर्वाधिक बल किस क्षेत्र के विकास में दिया गया था? तो ये दिया गया था कृषि क्षेत्र के विकास में, याद रखिएगा। यहां सबसे पहले आप याद रखिएगा, तीसरी पंचवर्षीय योजना का समय अवधि क्या था? 1961 से 1966 तक। 1961 से 1966 तक इसका समय अवधि था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है जामनगर में। बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन है। सी राइट आंसर रहेंगे, भारत है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी महारत्न कंपनी नहीं है? तो देखिए महारत्न कंपनी जो नहीं है, पीएफसी महारत्न कंपनी नहीं, जबकि सेल और एनटीपीसी ये सभी जो है वो क्या है, एक महारत्न कंपनी है। अगला क्वेश्चन है, तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में स्थित है?
Right answer option number D हो जाएंगे, आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है तातीपाका तेल शोधनशाला। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रही कि पंचवर्षीय योजना के इतिहास में भारत की सर्वाधिक असफल योजना किसे माना जाता है? तो ये जो माना जाता है तृतीय योजना को माना जाता है, ध्यान रखिएगा। पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक जो है कि असफल योजना तृतीय पंचवर्षीय योजना को माना जाता है। आप सबको पता होना चाहिए कि पंचवर्षीय योजना जो था वो पांच वर्ष के लिए हुआ करता था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की बात किया जाए तो ये हैदराबाद में अवस्थित है, ध्यान रखिएगा। यहाँ क्या पूछा गया है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान के बारे में पूछा गया है, तो ये हैदराबाद में है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, दक्षिण कोरिया की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी है। तो दक्षिण कोरिया की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी जो है हुंडई है, ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग है। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सूती वस्त्र उद्योग भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सकल घरेलू उत्पाद, जिसे जीडीपी कहते हैं फ्रेंड। ये क्या है, किसी देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान अवस्थित है। तो केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान जो अवस्थित है वो कहाँ पे अवस्थित है? लखनऊ में। सी राइट आंसर है। यहाँ से क्वेश्चन याद रखेगा, उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है निर्यात योग्य कृषि उत्पादन से। डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है, तो ये कहाँ पे है? कानपुर में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये है कि वर्ष भर में बोई जाने वाली फसल है। तो मक्का जो है कि वर्ष भर में बोई जाने वाली फसल है। Option number D right answer है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है हैदराबाद में। बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन कि जीएनपी से एनएनपी निकालने के लिए निम्न में से किसको घटाया जाता है? तो देखिए जीएनपी से एनएनपी निकालने के लिए जो घटाया जाता है वो किसको घटाया जाता है? हास को घटाया जाता है। हास को घटाया जाता है जीएनपी से एनएनपी को निकालने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत में ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी बेरोजगारी सर्वाधिक पाई जाती है?
तो देखिए ये दोनों बेरोजगारी पाई जाती है, उपयुक्त में से दोनों, मौसमी बेरोजगारी, अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है। तो याद रखिएगा सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मध्य प्रदेश में नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड? तो ये प्रसिद्ध है अखबारी कागज के लिए। अगला क्वेश्चन है, राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सार्वजनिक ऋण के बराबर होता है, ध्यान रखिएगा। राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे किसके अंतर के बराबर होता है? सार्वजनिक ऋण के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा हफीम उत्पाद देश है, तो ये देश का नाम क्या है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान जो है विश्व में सबसे बड़ा हफीम उत्पाद देश है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फिर कि चीनी उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो द्वितीय स्थान पे आता है भारत, याद रखिएगा। तो चलिए आज कितना है, आज की इस क्लास में हम सभी कुल 50 क्वेश्चन कवर किए हैं भारतीय अर्थव्यवस्था का, यानी कि इंडियन इकोनॉमी का। आज का ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा आप सबको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज की ये क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। और जो कोर्सेज से ज्वाइन करना चाहते हैं लिंक एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन में है, अन्यथा आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी जरूर ज्वाइन कीजिए और अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। मिनिमम फी में आपको सारा चीज़ दिया जाएगा। मेरा एक ही उद्देश्य है कि शिक्षा जो है कि हर वो बच्चे को पहुंचना चाहिए जो आर्थिक स्थिति से कमजोर है। तो आप सभी जरूर कोर्स में ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। आप सभी अगर एक सीट चाहते हैं आप सभी, तो आप सभी तैयारी में लगे रहिए और रेगुलर तैयारी कीजिए, जो आपको बताया जा रहा है उसे प्रॉपर फॉलो कीजिए। आप सभी निश्चित आपको सफलता मिलेगा, निश्चित आपका रिजल्ट होगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा फिर अपने दोस्तों में, इतना सा काम आप कर ही सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।